नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि विटाजाइम कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है विटाजाइम कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और विटाजाइम कैपसूल की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे कि विटाजाइम कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में विटाजाइम कैपसूल को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। विटाजाइम कैपसूल के अंदर सिंथेटिक डाइजेस्टिव एंजाइम मौझूद होते हैं। दाइजेस्टिव एंजाइम हमारे शरीर में भोजन को पचाने के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं। हमारा शरीर भोजन को अच्छी तरह से पचाने के लिए अमाइलेज और लाइपेज जैसे डाइजेस्टिव एंजाइम उत्पन करता है। परन्तु जब किसी कारणवर्ष हमारा शरीर परियाप्त मात्रा में डाइजिस्टिव इंजाइम नहीं बना पाता है, तब डॉक्टर कैपसूल की फोरम में सिंथेटिक डाइजिस्टिव इंजाइम लेने की सलाह दे सकता है. विटाजाइम कैपसूल शरीर के पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है और कार्गोहाइडरेट, फैट और प्रोटीम को शरीर में अच्छी तरह से पचाने में मदद करता है. इसके अलावा विटाजाइम कैपसूल धूक को भी बढ़ाने में मदद करता है और जिन व्यक्तियो को एक भरा भरा हुआ महसूस होता है. उन व्यक्तियों के लिए भी विटाजाइम कैपसूल बहुत ही फाइदे मन्द होता है. विटाजाइम कैपसूल का उप्योग पेंक्रियाज के रोगों में, कई प्रकार के पेट के रोगों में, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होन पर भूग पढ़ाने के लिए और जिन विट्तियों को सीने में जलन रहने की समस्या रहती है। उन व्यक्तियों को भी डॉक्टर विटाजायम कैपसूल को लेने की सलाह दे सकते है। क्योंकि विटाजायम कैपसूल पाचन तंत्र को मजबूत बनाकर, पेट में गैस बनने की समस्या को कम करता है कुछ व्यक्ति पूछते है कि क्या विटाजाइम कैपसूल वजन को बढ़ाता है या नहीं देखिए विटाजाइम कैपसूल सीधे तौर पर वजन को नहीं बढ़ाता है विटाजाइन कैपसूल केवल आपकी भूख को बढ़ा कर और पाचन तंत्र को मजबूत बना कर वजन को बढ़ाने में मदद कर सकता है। लेकिन विटाजाइन कैपसूल सीधे तोर पर वजन को नहीं बढ़ाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो खृपया वीडियो को लाइक करना नख भूलें। अब हम डिसकस करेंगे कि विताजाइम कैपसूल को कैसे लेना रेकमेंडेध होता है। विताजाइम कैपसूल को खाना खाने के तुरंत बाद लेना रेकमेंडेध होता है। आमतोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर विटाजाइम कैपसूल को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। विटाजाइम कैपसूल की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको विटाजाइम कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। और डॉक्तर की सलाह के बिना विटाजाइम कैपसूल को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि विटाजाइम कैपसूल की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में विटाजाइम कैपसूल की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में विटाजाइम कैपसूल की वजह से कुछ सामाने side effects हो सकते हैं. जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, तवचा पर रैशिस, दस्त और कब्स की समस्या हो सकती है। अब हम डिसकस करेंगे कि विटाजाइम कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में विटाजाइम कैपसूल को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। लिवर और किड्नी की कोई बीमारी होने पर विटाजाइम कैपसूल की खुराग घटानी पड़ सकती है। इसलिए Liver और Kidney की कोई बीमारी होने पर इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं विटाजाइन कैपसूल को ले सकती है या नहीं। प्रेगनेंट महिलाओं के लिए विटाजाइन कैपसूल का सेवन करना रेक में डेड नहीं है, और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी डॉक्टर विटाजाइन कैपसूल को लेने की सलाह कभी देते हैं, जब विटाजाइन कैपसूल का देना बहुत ही जरूरी हो, इसलिए प् विटाजाइन कैपसूल को नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका विटाजाइन कैपसूल से संबंधित कोई प्रश तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं